नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपको दोस्तों आज मैं आपको बताने वाली हूँ IPC की धारा 498 A के बारे में जी हैं दोस्तों यह बहुत ही प्रचलित धारा है बहुत ही आज कल इसका उपयोग किया जा रहा है यह दुरुपयोग भी इसका बहुत होता है तो आज मैं आपको दारा 498 A के बारे में बताने वाली हूँ तो सबसे पहले जानते हैं कि ये धारा 4991 क्या है इसका क्यों प्रयोग किया जाता है या अस्तित तुमें का बाई तथा इसके क्या क्या प्रावधान है इन सब के बारे में आज मैं आपको बताने वाली हूँ तो दोस्तों हमारे समाज में लड़किओं और महिलाओं को लेकर कई कानून मनाये गए हैं इसी में से धारा 491 एक है जो महिलाओं को सुरच्ष़ प्रदान करते है या महिलाओं के लिए सुरच्ष़ कवच है ऐसा पाया गए है कि परिवार नाम की एक संस्था है या कहें कि परिवार नाम का एक दाइरा है इस दाइरे के अंदर महिलाओं के खिलाप हिंसा की प्रमुख वजहों में से एक दहेज भी है और इसी के चलते महिला आंदोलन के दबाओं में भारती दंड़ सहिता में 498A वजूद में आया था 498A यानि किसी महिला पर पती या पती के रिष्टेदारों द्वारा कुर्ता करने की हालत में बचाने वाला कानून है तो अब जानते हैं 498A जो है यह क्या है इसके बारे में जानते हैं तो जब IPC यानि भारती दंड़ सहिता में 498A को शामिल किया गया था तो समाज ने विशेश कर वैसे परिवारों ने राहत महसूश की जिनकी बेटियें दहेच के कारण ससुराल में पीडित थी या निकाल दी गए थी लोगों को लगा कि विवाहित बेटियों के लिए यह सुरच्छा कवच प्रदान किया गया है इससे दहेच के लिए बहूं को प्रतारित करने वाले परिवारों में भै का वातावरण बनना शुरू हुआ था जो वै बंद होने लगा और इस धारा से मिलने वाले लाभों से अनभिग्य लोग जो थे वै इनका प्रयोग करने लगा पर कुछी समय बाद इस कानून का ऐसा दुरूपयोग भी शुरू हुआ कि जिसे वर पच्छ के लोगों को दराने में यह कारे करने लगा तो अब आते हैं धारा 498A यानि इसका क्या प्रावधान है कानून में कानून के तहत यह जानते हैं तो दहेच प्रतार्णा स बचाने के लिए 1986 में IPC की धारा 498A प्रावधान किया गया है इसे दहेच निरोधक कानून कहाज गया है यह कहें कि दहेच प्रताधिनियम के नाम से भी जाना जाता है अगर किसी महिला को दहेच के लिए मांसिक या सारीरी या पिर किसी अन्य तरीके से प्रतारित किया जा केस दर्ज किया जाता है महिला की शिकायत पर और इस अपराध को गंबिर अपराध की श्रणी में रखा गया है साथ ही यह गैर जमानती अपराध है और दहेच के लिए ससुराल में प्रतारित करने वाले तमाम लोगों को आरोपी बनाया जा सकता है दहेज प्रतारना और ससुराल में महिलाओं पर अत्याचार के दूसरे मामलों से निपटने के लिए कानून में सक्त प्रावधान किये गए हैं महिलाओं को उसके ससुराल में अच्छा वातर बरण मिले इसके लिए कई सक्त कानूनों के प्रबंद भी किये गए हैं जानते हैं कि धारा 4991 के तहट सजा के क्या प्रावधान है तो इस मामले में दोशी पाए जाने पर जादर जादर तीन साल की तक का कारावास होता है और जुर्माने से भी दंडित किया जाता है वहीं अगर शादी शुदा महिला की मौत संग्द परिस्थितियों में होती है और यह मौत सादी के साथ साल के दोरान हुई हो तो पुलिस आईपीसी की धारा 304 बी के तहट केस दर्ज करती है 1961 में बना दहज निरोधक कानून रिफॉर्मेटिव कानून है दहज निरोधक कानून की धारा आठ कहती है कि दहज लेना और देना दोनों ही संगे अपराग है दहज देने के मामले में धारा 30 के तहट मामला दर्ज हो सकता है जी हाँ दहज निरोधक कानून रिफॉर्मेटिव कानून जो 1961 में आए था उसकी धारा 3 के तहट मामला दर्ज हो सकता है और इस धारा के तहट जुर्म साबित होने पर कम से कम पात साल की कारवास की सजा का प्रावधन है तदा धारा 4 के मताबिक दहज की मांग करना जुर् रहा है मतलब कि राहत कहां तक किसको राहत मिल सकती है तो महिला का पती हो या अन्य ससुराली जन अगर महिला के साथ कुरूता का विवहार करते हैं तो वे तीन साल तक की सजा और जुर्माने के भागीदार होते हैं हिंसा सहने वाली महिलाओं को इस से हिफाज़त मिलने की यही नहीं वह समविधान महिलाओं के साथ भेद भाव हिंसा दूर करने वाले अंतराष्टी समझाओता के दाएरे में महिलाओं के मामले देखेगी तो फाइनली मैं आपको धारा 499 जो है उसका निश्कर से निकलता है कि जो भी पती या पती के रिष्टेदारों द्वारा किसी महिला के साथ कुरूरता का वेवार किया जाता है ऐसी कुरूरता का वेवार दहेच के लिए किया जाता है शारीरिक मांसी किसी भी तरीके की तो उ इसमें आप्राधी को तीन साल का कारावास तथा जुर्माने से दंड दिया जाता है और धारा 428 निदा प्र्था अधिनियम से संबंदित है या कहें कि दारा जिसका प्रयोग दार्थ के लोभीयों को रोकने के लिए है थांकियो